नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, हल्दी वाला दूध पीने से बॉडी की गर्मी बढ़ती है, इसीलिए पीरियड्स के दौरान इसे पीने से हैवी ब्लीडिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। जी हाँ, सही सुना आपने। आज हम आपको जो बता रहे हैं वो ऐसा नुस्खा है जो कि कई बार क्या होता है कि हम अपने ही चैनल पे खास करके हमने भी आपको बताया हुआ है कि हल्दी वाला दूध पीने का क्या-क्या फ़ायदा है। जी हाँ, हल्दी वाले दूध पीने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन इसके साथ-साथ इसके नुकसान को भी जानना बेहद ज़रूरी है। नहीं तो अगर आप कुछ एक बीमारियां होती हैं या फिर कुछ एक कंडीशंस होती हैं या अत्यधिक मात्रा में आप सेवन करते हैं किसी भी औषधि का, तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। इसीलिए आज हम आपको हल्दी वाला दूध पीने के फ़ायदे तो बता चुके हैं, आज हम आपको बता रहे हैं कि हल्दी वाला दूध अगर ज़्यादा मात्रा में पीते हैं या फिर कुछ एक बीमारियों में पीते हैं तो आपको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। इसी में से पहला था आज जो हमने आपको बताया सबसे स्टार्टिंग में ही कि हल्दी वाला दूध पीरियड्स के दौरान नहीं पीना चाहिए, नहीं तो ब्लीडिंग ज़्यादा होती है। इसके अलावा नाक से खून बहने लग सकता है। हल्दी वाला दूध पीने से बॉडी की गर्मी बढ़ती है, ज़्यादा मात्रा में इसे पीने से नाक से खून आने की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा फर्टिलिटी पे असर होता है। ज़्यादा हल्दी खाने से बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल घटता है, इससे फर्टिलिटी कम होती है। हल्दी वाला दूध ज़्यादा पिएंगे तो फैमिली प्लान करने में आपको प्रॉब्लम आएगी। जी हाँ, आपको फैमिली प्लानिंग में प्रॉब्लम आएगी, इसलिए भी आपको हल्दी वाला दूध बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं पीना चाहिए। इसके अलावा आपको खून की कमी हो सकती है, एनीमिया जिसे हम बोलते हैं। एनीमिया के पेशेंट्स रेगुलर हल्दी वाला दूध पिएं तो उन्हें पीलिया हो सकता है, इसीलिए उन्हें ध्यान रखना चाहिए कि जो भी एनीमिया से पीड़ित हैं वो ज़्यादा न पिएं हल्दी वाला दूध। इसके अलावा आपको पीलिया भी हो सकता है। जी हाँ, पीलिया होने पर डाइजेशन कमज़ोर हो जाता है। ऐसे में हल्दी वाला दूध पीने से लूज मोशन और वोमिटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए ध्यान रखें, जब भी आपको पीलिया रोग हो तो आप हल्दी वाले दूध का सेवन ना करें। गाल ब्लैडर स्टोन या गाल ब्लैडर से जुड़ी कोई अन्य प्रॉब्लम है तो हल्दी वाला दूध पीने से यह बढ़ सकती है। इसीलिए इस कंडीशन में यानी कि गाल ब्लैडर के प्रॉब्लम हो आपको तो हल्दी वाला दूध नहीं पीना चाहिए। तो ये थी कुछ एक ऐसी बीमारियां दोस्तों जिनमें आपको ख्याल रखना होता है कि हल्दी वाले दूध का सेवन ना करें और अत्यधिक मात्रा में किसी भी औषधि का प्रयोग नहीं करना चाहिए, सेवन नहीं करना चाहिए, अन्यथा वो फायदे की जगह नुकसान पहुंचाती है। ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।